हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? होप you guys आप सब बढ़िया होंगे और ev sunday के फिफ्थ एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों, आप में से जितने भी लोग हमारे चैनल पर नए जुड़े हैं उनको मैं बता देना चाहता हूं कि
जय हिंद दोस्तों।
sunday टू sunday हम क्यू एंड ए वीडियो रखते हैं जिसमें कि आपके ईवी से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन होते हैं उनका हम आंसर देने का ट्राई करते हैं। तो आप भी हमें हैशटैग ask ev करके किसी भी वीडियो की कमेंट में या फिर इंस्टाग्राम वगैरह पर पूछ सकते हैं। बाकी आज की वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर जो सबसे पहले क्वेश्चन पूछा है वो नीरज कुमार ने पूछा है, ola Electric के लिए ही है। भाई मैंने फुल पेमेंट कर दिया है, मुझे कॉल आया है कि आप पे अपना पेमेंट का स्क्रीनशॉट भेजने के लिए कॉल आया है, ये सही है या फेक, प्लीज रिप्लाई। तो यहाँ पर स्क्रीनशॉट वगैरह यार कोई भी नहीं मांगता है। अगर आपकी पेमेंट हो चुकी है तो उनके ऑलरेडी सर्वर पर पता चल जाएगा, उनके अकाउंट वगैरह में, मतलब ओला का जो भी होगा सिस्टम उसमें पता चल जाएगा और आपके पास भी, भी ईमेल आ जाएगा और मैसेज वगैरह भी आ जाएगा कि आपकी पेमेंट हो चुकी है। नेक्स्ट यहाँ पर फाइव पी एम गेमिंग ने पूछा है, सर जी एक बात बताओ, मैं ola s1 प्रो लेना चाहता हूँ, मेरा पेमेंट एड्रेस आसाम है और मैं बेंगलोर में हूँ, मेरा बेंगलोर में कोई भी लोकल आईडी नहीं है, जो भी गवर्नमेंट आईडी है वो सब आसाम की है, तो मैं कैसे ले सकता हूँ? तो यहाँ बेंगलुरु में रहते हैं और आपकी जो आईडी है वो आसाम की है, तो बेंगलुरु में आप ये scooter नहीं बाय कर सकते। अगर आप करते भी हैं, यानी कि आप कोई परमानेंट वहाँ पर जो रेंट एग्रीमेंट है उसको लगाकर आप, आप बाय करते हैं तो जो रजिस्ट्रेशन होगा वो आपका आसाम में ही होगा, क्योंकि आपकी जो ओरिजिनल आईडी है वो आसाम की है और वहाँ से फिर जो रजिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट है शायद से आपको भी आसाम एक बार जाना पड़ेगा, तो वहाँ पर जब वो रजिस्ट्रेशन हो जाएगा वहाँ से फिर scooter आपका यहाँ पर डिलीवर करवाया जाएगा। बाकी इस तरीके के जो प्रोसेस होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा लंबे हो जाते हैं। बाकी मैं कहूँगा कि आप आसाम के एड्रेस पे ही आप उसको डिलीवर करवा लो, उसके बाद में अगर आप ला सकते हो तो बेंगलुरु उसको ले आना। नेक्स्ट यहाँ पर ola Electric के लिए एक और क्वेश्चन पूछा है, क्या फुल पेमेंट के बाद में कैंसिल करने पर फुल पेमेंट रिफंड होगा कि कितने दिन में रिफंड होगा?
अच्छा।
तो फुल पेमेंट करने के बाद में तो कोई रिफंड का चा-, चांस ही नहीं बनता है। अगर आपने डाउन पेमेंट किया है तो रिफंड हो सकता है, या फिर जो एडवांस बुकिंग पेमेंट होता है फोर नाइन्टी नाइन का वो किया है तो वो रिफंड हो सकता है। बाकी फुल पेमेंट अगर आप कर देते हैं तो रजिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट में आपके लिए एक नंबर अलॉट हो जाता है, जिसके बाद में आगे का प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है। तो फुल पेमेंट वापस से आपकी शायद से नहीं मिलती है। नेक्स्ट यहाँ पर एक ola s1 प्रो का ओनर रिव्यू जो हमने बनाया था, यहाँ पर वीडियो में कमेंट आया है एथर स्पॉन्सर वीडियो, और उसी में एक और आया है भाई पेड वीडियो है क्या? तो इस तरीके के यार पेड वीडियो मैं नहीं बनाने वाला, और मुझे भी पता है यार मुझे भी आगे ग्रो करना है। अगर मैं इस तरीके का कंटेंट बनाऊंगा तो मुझे ही प्रॉब्लम होने वाली है। और वैसे भी यार जो हमारी फैमिली है वो अभी सिर्फ दस से ग्यारह हज़ार की है और इतना बड़ा भी चैनल नहीं है कि मैं किसी इतनी बड़ी कंपनी की पेड वीडियो बनाऊंगा। बाकी उस वीडियो में अगर आप भी देखेंगे तो जो कॉमन प्रॉब्लम सभी के साथ में हो रही है वही प्रॉब्लम उस बंदे के साथ में भी हो रही है। बाकी ओला के केस में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हमें देखने को मिल रही है। और अगर कोई ये कहता है कि एक सौ चालीस किलोमीटर मेरा scooter चल जाता है और दूसरा बंदा ये कहता है कि मेरा scooter सौ किलोमीटर ही चलता है, तो ये दोनों बात सच है। और अगर कोई ये कहता है कि मुझे सर्विस अच्छी मिल रही है उस scooter की मेरे एरिया में, और दूसरा बंदा कहता है कि भाई मुझे तो सर्विस अच्छी नहीं मिल रही है मेरे एरिया में, तो ये दोनों बात सच है। वहीं दोस्तों अगर को, कोई ये कहता है कि मेरे scooter में आज तक कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई, मैंने इस scooter को आठ या दस हज़ार किलोमीटर चला लिया है, और अगर कोई कहता है कि मेरा scooter जब से डिलीवर हुआ है तब से प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम आ रही है, तो दोनों ही बातें सच हैं। तो इस तरीके की प्रॉब्लम सभी के साथ में देखने को मिल रही है। कुछ प्रोडक्ट कंपनी ने बहुत ही अच्छे लॉन्च किए हैं, कुछ प्रोडक्ट ऐसे हैं जिनमें शुरू से ही कुछ ना कुछ प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। नेक्स्ट उसी वीडियो में एक और भाई ने रिप्लाई दिया था, प्लीज नोट परचेज, बहुत ही घटिया सर्विस है ओला वाले, जब गाड़ी में प्रॉब्लम आती है तो हाथ ऊपर कर लेते हैं। और इन्होंने insurance के बारे में भी बोला है कि insurance भाई फुल ले लेना, आप फिफ्टी परसेंट खर्चा मांग रहे हैं, यानी कि इनके कुछ प्रॉब्लम आ गई होगी उसमें scooter में, तो इन्होंने फिफ्टी परसेंट खर्चा कंपनी मांग रही है। तो यहाँ पर दोस्तों आईसीआईसीआई लोम्बार्ड कंपनी का इन्होंने insurance लिया था। तो ये सब चीज़ें आप जरूर से ध्यान में रखना जब भी आप कोई भी scooter, बाइक या फिर गाड़ी वगैरह बाय करते हैं तो वहाँ पर जो insurance लेते हैं उसमें जीरो डेप्थ insurance को जरूर से क्लिक कर देना। जीरो डेप्थ insurance में क्लिक करने पे यहाँ पर तीन सौ चार सौ रुपये आपके एक्स्ट्रा लगते हैं। बाकी जो कवर मिल जाता है वो पूरा ऑल ओवर गाड़ी का मिल जाता है। यहाँ पर फिफ्टी फिफ्टी परसेंट नहीं होता या फिफ्टी सिक्सटी परसेंट नहीं होता। कोई भी हिस्सा अगर टूट जाता तो पूरे कंप्लीट गाड़ी को कंपनी ही ठीक करके देगी, जो भी insurance कंपनी है। और बाकी जो फाइल चार्ज वगैरह होते हैं पाँच सौ, छः सौ या सात सौ रुपये जितने भी होते हैं वो आपसे लेगी, बाकी ओवरऑल गाड़ी को कंपनी ही करके देगी। नेक्स्ट यहाँ पर एक और क्वेश्चन पूछा है, छत्तीसगढ़ में सब्सिडी का कोई इन्फो मिलेगा? छत्तीसगढ़ में अभी तक कोई भी अपडेट नहीं आया है, बट जैसे ही कोई अपडेट आता है तो मैं आप लोगों को जरूर से इन्फॉर्म कर दूंगा, या किसी भी स्टेट के लिए ऐसी कोई भी नई ईवी पॉलिसी आती है तो मैं आप लोगों को जरूर से अपडेट कर दूंगा। नेक्स्ट यहाँ पर एक और क्वेश्चन पूछा है, Ola S one versus Ather under one lakh कौन सा सही है? तो इस टाइम पर अगर आप एक लाख रुपए से कम में कोई scooter बाई करना चाहते हैं तो ola s1 काफी बेस्ट electric scooter है, इसको आप जरूर से देख सकते हैं। बाकी एथर अगर आप लेना चाहते हैं तो उसकी प्राइस एक से डेढ़ लाख रुपए के बीच में आपको मिलती है, यानी कि एक लाख तीस, एक लाख चालीस हजार रुपए तक उसकी प्राइस चली जाती है। तो आप ola s1 बाई करें, काफ़ी अच्छा scooter है, फीचर वगैरह और जो रेंज वगैरह मिल जाती है उसके अकॉर्डिंग। नेक्स्ट यहाँ पर चेतन गर्ग पूछते हैं, ब्रदर अपने लेफ्ट मिरर और साथ में हाई मोबाइल होल्डर कैसे फिक्स किया हुआ है, प्लीज रिप्लाई एक वीडियो बना दो। तो इसके ऊपर इतना कोई वीडियो बनाने वाला पार्ट नहीं है, ये एक छोटा सा मोबाइल होल्डर है जो कि आपके मिरर को ओपन करके उसमें लग जाता है। तो मोबाइल होल्डर का अगर कोई अच्छा सा वो मिल जाता है मुझे लिंक, तो उसका भी मैं आपको जरूर से शेयर कर दूंगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो वहां से आप चेकआउट करके इसको बाय कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर हमने एक Top 5 electric bike वाली वीडियो डाली थी, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप ही जाकर देखो, काफी अच्छी वीडियो है वो। भाई ये सब बच्चे हैं, बाप अभी आने वाला है अल्ट्रा वॉलेट एफ सेवेंटी सेवन। तो अल्ट्रा वॉलेट एफ सेवेंटी सेवन की टेस्ट ड्राइव हो चुकी है, उनकी डिलीवरी स्टार्ट होने वाली है, तो बाप ऑलरेडी आ चुका है। वो काफ़ी अच्छी बाइक है, बट वो थोड़ी सी एक्सपेंसिव भी है, तो उसको मैंने इसलिए इस लिस्ट में शामिल नहीं किया। और वो एक सुपर बाइक भी है, तो electric में सुपर बाइक होना काफ़ी अच्छी बात है। तो अगर आपके पास बाइक पैसा बहुत सारा है तो अल्ट्रा वॉलेट एफ सेवेंटी सेवन आपके लिए बेस्ट बाइक है, उस पर आप पैसा अपना खर्च जरूर से कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर एक और कॉमन क्वेश्चन पूछा है, bro is proximity lock available in S one model? जी हाँ, एक्स वन में आपको प्रॉक्सिमिटी अनलॉक वगैरह भी मिलेगा। अगर आपका एस वन scooter मोबाइल से ओपन होता है, उसमें जो पासवर्ड वगैरह डालना नहीं पड़ेगा, आपको मोबाइल से ओपन कर लोगे तो वो प्रॉक्सिमिटी अनलॉक भी आपके मोबाइल से ही ओपन होगा। तो इस तरीके का जो भी फीचर है आपको S1 में भी देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट यहाँ पर अजीत चौहान ने पूछा है, भाई Ather four fifty X third generation on road Delhi price क्या होगी आफ्टर स्टेट सब्सिडी? तो यहाँ पर एक लाख उनतालीस हज़ार कुछ इसकी प्राइस है और इसमें दस हज़ार रुपये और ऐड कर दो, यानी कि insurance वगैरह मिला के, हैंडलिंग चार्ज वगैरह लगा के सब कुछ ऐड करके आप दस हज़ार रुपये इसमें और ऐड कर दो, तो एक लाख पचास हज़ार रुपये के करीब ये scooter आपको पड़ेगा। बाकी इसमें अठारह हज़ार पाँच सौ रुपये आप माइनस कर दो स्टेट सब्सिडी के, उसके बाद में एक लाख तीस हज़ार रुपये के करीब ये स्कूटरी आपको मिल जाएगी ऑन रोड दिल्ली में। नेक्स्ट यहाँ पर मुकेश गुप्ता पूछते हैं any update on Delhi state subsidy. तो दिल्ली स्टेट सब्सिडी अगर आप ola scooter में पूछे हैं तो ola scooter में ऑलरेडी दिल्ली स्टेट सब्सिडी मिल रही है, मुझे भी मिल चुकी है, काफी लोगों को मिल चुकी है। और इसके अलावा अदर जो भी ब्रांड है electric के उन सब में भी दिल्ली में स्टेट सब्सिडी ऑलरेडी मिल रही है। बट एक बार स्टेट सब्सिडी मिलने के बाद में आपको दोबारा से उस आईडी पे कोई भी स्टेट सब्सिडी नहीं मिलेगी, इस बात का आप जरूर से ध्यान रखना। नेक्स्ट यहाँ पर रविंद्र मुक्ति ने पूछा है, सर फाइव ईयर तक बैटरी की पावर कैपेसिटी सेम रहेगी क्या? तो सेम नहीं रहने वाली फाइव ईयर तक कैपेसिटी जो भी है, इसकी जो रेंज है जितनी आपको आज मिल रही है अपने इस electric scooter की, उसकी जो रेंज है वो थोड़ी सी कम हो जाएगी। यहाँ पर एथर के केस में सबसे अलग है, एथर अपनी जो बैटरी को है वो थोड़ा सा एक्स्ट्रा बचा कर रखता है आगे फ्यूचर के लिए, यानी कि पाँच साल के बाद अगर आपकी रेंज कम होती है एथर scooter में तो कंपनी क्या करती है, सॉफ्टवेयर की मदद से उस बैटरी को थोड़ा सा और इंक्रीज कम कर देती है, जो भी बचा कर उन्होंने मतलब कि रिजर्व में रखी थी बैटरी, और जितनी रेंज उनको एक साल पहले मिल रही थी यानी कि स्टार्टिंग के ईयर में मिल रही थी, वही पाँच सात साल बाद भी सेम एवरेज देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर एथर काफ़ी अच्छा काम करता है। बाकी जो ओला है और भी जितनी भी कंपनी है वो पूरा जीरो टू हंड्रेड परसेंट अपने बैटरी को यूज करके रेंज को निकाल कर देती है। नेक्स्ट यहाँ पर पूछा है सर ओला की accessories कब तक लॉन्च होगी? तो ओला इसकी accessories का भाई किसी को भी कुछ भी नहीं पता, ना ही ओला की तरफ से कोई भी रिप्लाई आ रहा है, ना कोई यहाँ पर लीक्स वगैरह निकल कर आए हैं। ओला की accessories का कुछ भी कहीं पर भी नहीं पता चल
साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे।
रहा है। यहाँ पर अभी कंपनी अपने S1 मॉडल को बेचने में लगी हुई है, तो धीरे धीरे करके जब कंपनी फ्री हो जाएगी इन सब चीज़ों से तब एक एक करके अपने पत्ते खोलेगी। बाकी देखते हैं कि ओला की accessories जैसे ही आती है तो मैं आप लोगों को जरूर से अपडेट कर दूंगा। नेक्स्ट यहाँ पर दस गेमिंग ने पूछा है खरीदना चाहता हूँ तो क्या मैं दिवाली का वेट करूँ क्योंकि बुकिंग रहती है। सो तो अगर आप ola s1 या ola s1 प्रो का कोई भी scooter बाय करना चाहते हैं तो भाई दिवाली वगैरह का वेट मत करो। ola s1 के लिए तो मैं कहूँगा कि ये बेस्ट टाइम है, इसको आप अभी से बाय कर लो। ओपन सेल चल रही है, यहाँ पर कोई भी बुकिंग वुकिंग नहीं करवानी, जाओ सीधा बाय करो और एक दो हफ्ते के अंदर आपकी स्कूटी मिल जाएगी। तो दिवाली का वेट मत करो, इस scooter की प्राइस दिवाली तक बढ़ जाएगी। नेक्स्ट यहाँ पर एक न्यू Ather electric scooter की हमने वीडियो बनाई थी, उसमें एक बंदे ने कमेंट दिया है loss making company for last nine years, this company exist and manage to sell only fifty K, Ola has achieved this is just six month, वही डिजाइन वही सब बकवास, investor must be in super tension, biggest mistake in investing in Ather. इनका फाउंडर मार्केट को समझता ही नहीं, उसको लगता है कि ये यूएस मार्केट है। तो ये इस चीज़ से आप कितना एग्री करते हैं मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर से बताना। तो ये बात मुझे भी थोड़ा थोड़ा सा सच लग रही है, कंपनी का यार अलग ही चल रहा है एथर का, वो मतलब कस्टमर को नहीं समझता, कस्टमर को समझता है लेकिन कुछ और तरीके से।
जिंदगी में चलना है तो वरना अच्छी तरह चल, नहीं तो ऐसा सबक सिखाऊंगा कि दुनिया को मुंह दिखाने का लायक नहीं रहोगे।
ये मेरा एरिया है और एरिया में कोई भी इंटरेस्ट नहीं करना।
जो कस्टमर की डिमांड है, यानी कि ज़्यादा रेंज की डिमांड है, काफ़ी सारी कंपनी जब ज़्यादा रेंज की डिमांड हुई तो उन्होंने अपने ज़्यादा रेंज वाले electric scooter लॉन्च करने स्टार्ट कर दिए। बट यहाँ पर कंपनी ने ऐसा नहीं किया, ज़्यादा रेंज दी है वो अभी सिर्फ 105 किलोमीटर की। यार ज़्यादा रेंज 105 किलोमीटर की क्या होती है, अगर उसमें भी स्पोर्ट मोड वगैरह बंदे ने लगा दिया तो 100 से भी कम आपको रेंज मिलेगी। बाकी इसी तरीके से अब एथर का एक और नया electric scooter आने वाला है, उसमें भी कंपनी कम रेंज में उसको लॉन्च करेगी। नेक्स्ट यहाँ पर हमने एक वीडियो डाली थी Mahindra X U V four double O की, जिसमें कि उस बंदे ने प्राइस पूछा है। तो ये वीडियो अगर आप देखेंगे तो आपको प्राइस के बारे में भी पता चल जाएगा। हालांकि कंपनी ने इसकी प्राइस को अभी रिवील नहीं किया है। इसकी जो प्राइस हमें देखने को मिलेगी वो जनवरी 2023 में देखने को मिलेगी। उससे पहले आपकी टेस्ट ड्राइव वगैरह या फिर मीडिया ड्राइव वगैरह ही देखने को मिलेगी। और इसकी प्राइस मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि 20 लाख रुपए के आसपास में हमें देखने को मिलेगी। नेक्स्ट और लास्ट यहाँ पर एक भाई ने पूछा है, payment stuck, down payment deducted and amount stuck with them, no support to no reply, pathetic service. तो यहाँ पर सर्विस तो इनकी काफ़ी ज़्यादा बेकार है ओला वालों की। जब भी कोई ऐसे पेमेंट अटक जाती है या फिर किसी का scooter लेट डिलीवर हुआ है तो उसके लिए ओला ओला की जो सर्विस है वो ठीक से काम नहीं करती। तो यहाँ पर आप टेंशन मत लो भाई, यहाँ पर अपने स्क्रीनशॉट वगैरह अच्छे से रखना, जो भी आपने पेमेंट की है उसका स्क्रीनशॉट रखना, उसकी बैंक डिटेल वगैरह सब कुछ आप अपने पास में रखना। बाकी आपकी जो पेमेंट है अगर आप वापस चाहते हैं तो वापस आपको ज़रूर से मिल जाएगी, आपकी कहीं पर अटकेगी नहीं पेमेंट। और अगर आप चाहते हैं आगे का प्रोसेस तो आगे का प्रोसेस भी हो जाएगा। आप डेली उनके कस्टमर सपोर्ट पर बात करते रहो और डेली अपना जो पिछला कंप्लेंट नंबर है उसको भी बताते रहो। अगर कोई कस्टमर केयर वाला बंदा ये बोलता है कि 2-3 दिन लगेंगे तो आप उसको थोड़ा सा और ज़्यादा फोर्स करो कि जल्दी से जल्दी मेरा जो ये प्रॉब्लम है उसको सोल्व करें। तो ये थे दोस्तों आपके ओवरऑल सभी क्वेश्चन जिनका मैंने आंसर दे दिया है। बाकी आपका कोई भी सवाल है या सुझाव है हमारे चैनल से रिलेटेड या हमारी वीडियो से रिलेटेड तो आप ही हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं हैशटैग ask ev करके। बाकी वीडियो अच्छी लगी हो तो यार प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना दोस्तों। मैं मिलता हूँ आपसे एक और ऐसी नई वीडियो में, तब तक के लिए stay safe and safe ride.